इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते ह और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Asozan Plus Tablet is a pain-relieving medicine. इसका इस्तेमाल rheumatoid arthritis, ankyloginx spondylitis और osteoarthritis जैसी स्थितियों में दर्द और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है. इसका इस्तेमाल मांस्पेशियों में दर्द, पीट दर्द, दात दर्द या कान और गले में दर्द से राहत देने के लिए भी किया जा सकता है. Asozan Plus Tablet should be taken with or without food. आपको इसे नियमित रूप से अपने डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लेना चाहिए. आपके दर्द के लेवल और आपकी जरूरतों के अनुसार आपका डॉक्टर आपकी डोज और डोज के बीच समय के अंतर को बदल सकता है. डॉक्टर द्वारा बताए गए डोज से अधिक मात्रा में या अधिक समय के लिए इसका इस्तेमाल न करें. इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, पेट दर्द, भूक में कमी, सीने में जलन और डायरिया यानी की दस्ट शामिल है. अगर इन में से किसी भी साइड इफेक्ट से आप परेशान हैं या समय के साथ वो ठीक नहीं होते हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. आपको वेकल्पिक दवा देकर या डोज को एज़स्ट करके आपका डॉक्टर इंसाइड इफेक्ट को कम करने के या उनकी रोक्थाम के तरीकों से आपकी मदद कर सकता है. हो सकता है यह दवा हर किसी के लिए उचित न हो. इसे लेने से पहले, अगर आपको दिल, किड्नी, लिवर से संबन्धित कोई समस्या है या पेट के अलसर हैं, तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं. यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह आपके लिए सुरक्षित है. अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहें हैं. गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का इस्तिमाल करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श करना चाहिए. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.